नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि ओराटिल सीवी 500 टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, ओराटिल सीवी 500 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और ओराटिल सीवी टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यहां भी डिस्कस करेंगे कि ओराटिल सीवी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, ओराटिल सीवी एक ब्रेंड नेम है, ओराटिल सीवी टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, ओराटिल सी सीवी टैबलेट का उप्योग शरीर में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे फैफरों में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खासी होने पर, पेट में इंफेक्शन होने पर, ताइफाइड होने पर, दातों या मसूरों में इं इंफेक्शन होने पर, पेशाब में इंफेक्शन होने पर, गोनोरिया होने पर और कान नाग गले या तवचा पर इंफेक्शन होने पर डॉक्टर ओराटिल सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्टर ओराटिल सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। शरीर में इंफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है। इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर ओराटिल सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स हैं जिनमें आपका डॉक्टर ओराटिल सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में ओराटिल सीवी टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में ओराटिल सीवी टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की ओराटिल सीवी टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर ओराटिल सीवी टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। ओराटिल सीवी टैबलेट को डॉक्तर पाँच दिन से लेकर 10 दिन तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं। औराटिल सीवी टैबलेट की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको औराटिल सीवी टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि औराटिल सीवी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। औराटिल सीवी टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने औराटिल सीवी टैबलेट को लेने की सला दी है। क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक औराटिल CV टैबलेट को लेने से एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है। और एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और Oratil CV Tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है इसलिए Oratil CV Tablet को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने Oratil CV Tablet को लेने की सलाह दी है Oratil CV Tablet viral infection होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है अगर किसी व्यक्ति को किड्नी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए क्योंकि किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में Oratil CV Tablet की डोज घटानी पर सकती है वैसे Oratil CV Tablet pregnant महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुक्सान नहीं पहुचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर Oratil CV Tablet को लेने की सला दे सकते हैं लेकिन Oratil CV Tablet को लेते समय स्तनपान करा रही महिलाओं को बच्चे में Oratil CV Tablet की वजह से होने वाले साइड इफेक्स को नोटिस करते रहना चाहिए यदि किसी बच्चे को दस्त होते हैं या त्वचा पर रहिशिस होते हैं तो स्तनपान करा रही महिलाओं को तुरंत ही डॉक्तर से सला लेकर Oratil CV Tablet को बंद कर देना चाहिए विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Oratil CV Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं